हेलो एवरीवन, आज हम बात करेंगे कि ऑपरेटर क्या होते हैं। Operator plus minus multiply division, इनको हम ऑपरेटर बोलते हैं। और इस टॉपिक में हम बात करने वाले हैं कि ऑपरेटर को मल्टीप्लाई कैसे करते हैं, ऑपरेटर को डिवाइड कैसे करते हैं। अक्सर इसमें डाउट रहता है और ये चीज़ें फोर्थ या फाइव स्टैंडर्ड की होती हैं। तो अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो सबसे पहले कि इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे कि आने वाली किसी भी वीडियो का नोटिफिकेशन आपको टाइम टू टाइम मिलता रहे, और वीडियो को लाइक कर दीजिए। चलिए स्टार्ट करते हैं। ऑपरेटर का मल्टीप्लिकेशन एंड डिवीजन क्या होता है, स्टेप बाय स्टेप। अगर आपको कोई डाउट रह जाता है तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता सकते हैं, और जो भी टॉपिक्स में आपको डाउट है वो आप कमेंट कर सकते हैं और उस पर वीडियो हम जल्दी से जल्दी प्रोवाइड करने की कोशिश करेंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले चीज़, ऑपरेटर क्या होते हैं। <clears throat> Operator plus minus multiplication division, ये जो साइन होते हैं इनको हम ऑपरेटर बोलते हैं। और इन ऑपरेटर्स का हम मल्टीप्लिकेशन और डिवीजन देखने वाले हैं। तो सबसे पहले हम स्टार्ट करेंगे डिवीजन क्या होता है और मल्टीप्लिकेशन क्या होता है। जब दो नंबर्स को दो नंबर्स को हम डिवाइड करते हैं या मल्टीप्लाई करते हैं, जैसे हम सबसे पहले मल्टीप्लाई का केस लेकर के सॉल्व करते हैं। प्लस मल्टीप्लाई प्लस, दो ऑपरेटर को हम मल्टीप्लाई कर रहे हैं, प्लस प्लस के साथ प्लस मल्टीप्लाई होगा तो प्लस आएगा, ये हमेशा याद रखना। प्लस के साथ माइनस अगर मल्टीप्लाई होगा तो माइनस आएगा, माइनस के साथ माइनस आएगा तो हमेशा प्लस आएगा। बस यही तीन केस बनते हैं इसमें, चौथा कोई केस नहीं बनता। आप देखिए इसको याद रखने का तरीका, जब भी दो सेम ऑपरेटर आएंगे मल्टीप्लाई में, दो सेम ऑपरेटर, तो उनका जो आंसर आएगा वो हमेशा प्लस आएगा। सेम ऑपरेटर मतलब प्लस आएगा आंसर। देखिए सेम ऑपरेटर तो आंसर प्लस, सेम ऑपरेटर तो आंसर प्लस। एक भी डिफरेंट हुआ ऑपरेटर, एक भी डिफरेंट हुआ तो एक भी डिफरेंट हुआ मतलब प्लस और माइनस।
हम इस वीडियो में केवल और प्लस और माइनस का मल्टीप्लिकेशन और डिवीजन देखेंगे। हमारा जो टॉपिक है वो प्लस माइनस को कैसे मल्टीप्लाई करते हैं और कैसे डिवाइड करते हैं। तो सबसे पहले हम केस देख रहे हैं कि इसको मल्टीप्लाई कैसे करते हैं और प्लस माइनस ऑपरेटर को, ठीक है। तो जब भी सेम होगा, ऑपरेटर सेम होगा तो प्लस आएगा मल्टीप्लाई केस में, ऑपरेटर सेम तो प्लस आएगा आंसर में, अगर अगर डिफरेंट है तो माइनस आएगा। बस इतना याद है, डिफरेंट तो माइनस। अब स्टार्ट करते हैं कि ऑपरेटर का डिवीजन कैसे होता है। ऑपरेटर में डिवीजन का केस देखते हैं। केस सेकंड डिवीजन, डिवीजन का केस देखते हैं। केस सेकंड जो है वो है डिवीजन का केस। अब देखिए हम दो ही ऑपरेटर ऑपरेटर की बात करेंगे, प्लस और माइनस की। जैसे मल्टीप्लाई में हमने बताया सेम वैसे डिवीजन में करना है। डिवीजन को हिंदी में भाग बोलते हैं, मल्टीप्लाई को इंग्लिश मल्टीप्लाई की हिंदी हिंदी में गुणा बोलते हैं। तो देखिए हमने कहा जब दो ऑपरेटर डिफरेंट होंगे, यहाँ पे यहाँ पे देखिए दोनों ऑपरेट ऑपरेटर डिफरेंट है तो आंसर में क्या आएगा, माइनस आएगा, ठीक है, आंसर माइनस। अब दूसरा देखते हैं, ऊपर भी माइनस नीचे भी माइनस। जब ऑपरेटर सेम होते हैं, जब ऑपरेटर ये भी माइनस ये भी माइनस, ऑपरेटर सेम तो आंसर हमारा प्लस आता है। ऑपरेटर सेम तो हमेशा प्लस आएगा आंसर, चाहे वो मल्टीप्लाई कर रहे हो ऑपरेटर का, चाहे वो डिवाइड कर रहे हो ऑपरेटर, ठीक है। अब दूसरा केस और एक और एक केस बनेगा इसमें, प्लस प्लस तो कुछ कोई डाउट होता नहीं, दोनों सेम, देखिए दोनों सेम आ गए, सेम ऑपरेटर, तो जब भी सेम होता है आंसर प्लस आता है, हमने बताया है। अब एक एक दो क्वेश्चन देख लेते हैं इसमें, एक दो क्वेश्चन देख लेते हैं, एग्जाम्पल देख लेते हैं, एक दो एग्जाम्पल हम देख लेते हैं, एक दो एग्जाम्पल देख लेते हैं। जैसे Minus three multiply minus five. अब इसका आंसर क्या आएगा? वीडियो को पॉज कीजिए, सॉल्व कीजिए, अगर आंसर नहीं आता तो फिर वीडियो वीडियो चला के देखिएगा। अब देखिए five into three, five into three कितना होता है? फिफ्टीन होता है। फिफ्टीन लिख लीजिए। अब आप में, आपके मन में डाउट आएगा कि साइन क्या होगा, तो साइन के लिए देख लीजिए दोनों का साइन क्या है। हमने कहा जब ऑपरेटर सेम होते हैं, सेम ऑपरेटर, यहाँ भी माइनस यहाँ भी माइनस, तो जब सेम ऑपरेटर होता है तो आंसर हमारा प्लस का आता है। तो ये फिफ्टीन प्लस फिफ्टीन, कोई भी नंबर पॉजिटिव होता है तो उस, उसके सामने हमें पॉजिटिव लगाने की ज़रूरत नहीं होती है, हम हम सीधे केवल पॉजिटिव उसको हम केवल फिफ्टीन लिख देंगे बस। ठीक है, अगला एग्जाम्पल लेते हैं। अगला एग्जाम्पल अगला एग्जाम्पल लेते हैं हम माइनस थ्री। अब देखिए यहाँ पर ये माइनस का है और ये प्लस का है, सेवन थ्री जा ट्वेंटी वन। अब ये ट्वेंटी वन प्लस का आएगा या माइनस का आएगा, ये डिसाइड कैसे होगा? ऑपरेटर देख लीजिए, एक प्लस का एक माइनस का, दोनों डिफरेंट होते हैं तो हमने क्या कहा था, माइनस आएगा। दोनों ऑपरेटर डिफरेंट हैं तो माइनस आएगा, सेम है तो प्लस आएगा, बस इतना याद रखिए। दोनों ऑपरेटर सेम है तो प्लस आएगा, अगर डिफरेंट है तो माइनस आएगा। एक और एग्जाम्पल ले लेते हैं डिवाइड का, एट्टीन बाई थ्री। अब देखिए थ्री से एटीन को डिवाइड कीजिए कितना आएगा, सिक्स, सिक्स। अब आपके मन में डाउट आएगा कि सिक्स प्लस का आएगा या माइनस का आएगा, तो देखिए थ्री यहाँ पे क्या है, प्लस का है थ्री, ऐसे आप मानना चाहो तो मान सकते हो। ठीक है, तो हमने क्या कहा, जब दोनों डिफरेंट होते हैं तो आंसर हमारा माइनस का आता है, माइनस माइनस सिक्स आ जाएगा। और अगला देखते हैं, minus twenty upon minus five. देखिए ऊपर भी फाइव, ऊपर वाला ऑपरेटर भी, सॉरी ऊपर भी जो, ऊपर जो ऑपरेटर है वो भी नेगेटिव, नीचे जो ऑपरेटर है वो भी नेगेटिव आपका। जब दोनों सेम आ जाते हैं, दोनों ऑपरेटर सेम होते हैं तो आंसर हमारा क्या होता है, प्लस का। तो फाइव फोर जा ट्वेंटी, अब लास्ट में एक कंक्लूजन बताता हूँ मैं आपको। चाहे आप प्लस या माइनस दो ऑपरेटर को मल्टीप्लाई करें या उनको डिवाइड करें, बस इतना ध्यान रखना है कि अगर दोनों ऑपरेटर सेम हैं तो जो आंसर आएगा वो प्लस में आएगा, दोनों ऑपरेटर अगर डिफरेंट हैं तो आंसर हमारा माइनस में आएगा। पूरे वीडियो का कंक्लूजन यही है। अगर आपको किसी और टॉपिक में डाउट है तो आप वीडियो के कमेंट सेक्शन में जाइए, वहाँ पर अपना टॉपिक लिखिए और अपनी क्लास लिखिए। और उस, और इस चैनल पर अगर नए हैं तो आप चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और लाइक कर दीजिए, जिससे कि जो भी वीडियो अपलोड हो इस, इस चैनल पे वो टाइम टू टाइम आपको मिलती रहे। Thank you.